कुरोना महमारी की तूसरी लहर और जरकार की तरफ नई निवेश पर योजनाओं में भारी गिरावट की बज़ा से पिछली तिमाही की तुल्ला में चालू विद्वर्श की पहली तिमाही में नई निवेश योजनाएं 18 फीस्दी तक प्रभावित हुई हैं अर्थ वैवस्था को पट्री पर लाने के लिए सरकार के खर्च करने के दावे के बावजूद सारवजनिक बुनियादी धाचे का निवेश जनवरी मार्च तिमाही के तुल्ना में लगभग आधा हो गया है इसकी वज़ा से इस साल अपरेल से जून मेहने के अवधी में नई योजनाओ पर कुल खर्च 49 फीस्दी कम हुआ है इस दौरान 3,34,572.5 करोड के नए निवेश वाली लगभग 2,200 नई परियोजनाओ की खोशना की गई जबकि पिछले तीन मेहने के अवधी में 4,8,237 करोड उपय की 2,716 नई परियोजनाओ की खोशना की गई थी मसलन वितवर्ष 2021 की जौथी तिमाही के दोरान नीजी और सार्वचनिक दोनों छेतरों के निवेशों में महामारी के बाद पहली बार जोरदार उचाल देखा गया था निवेश परियोजनाओ को लेकर प्रोजेक्ट स्टुडे की रिपोर्ट के मताबिक वितवर्ष 2022 की पहली तिमाही में केंद्र और राज्य सरकारों का कुल नया निवेश 41.6% कम होकर 97,376 करोड रुपय रहा जो वितवर्ष 2021 की चौथी तिमाही में 1,666,870 करोड रुपय रहा था मसलिन मैनुफाक्चरिंग इंफ्रस्ट्रक्चर और इरिगेशन की छेत्रों में सरकारी निवेश घटा है मैनुफाक्चरिंग छेत्र में पिछली तिमाही के मुकाबले इस तिमाही में 481 करोड रुपय का निवेश हुआ है जो 77.03% की शुद गिरावट है इनके अलावा इंफ्रस्ट्रक्चर पर पिछली तिमाही में जहां सरकार ने 1,33,696 करोड रुपय का निवेश गया था उसमें 48.03% की गिरावट देखी गई है जबकि इरिगेशन छेत्रों को तुमानो अर्थ वेवस्था का हिस्सा ही नहीं माना गया है इस छेत्र में सरकारी निवेश 96% तक कम हुआ है इसके विपरीत इस वर्ष की पहली तिमाही में निजी निवेश में क्रमिक रूप से केवल एक दशुमलव 7% की गिरावट देखी गई जन्वरी और मार्च 2021 के बीच विनिर्मान परियोजनाओं में 45% की महत्तपूर व्रिधी की वचा से ये जन्वरी और मार्च 2020 के बीच एक दशुमलव 7.9 लाग करोड से अधिक पर पहुँच गई हाला कि इन निजी विनिर्मान निवेशों में लगभग 1.1 लाग करोड सिर्फ चार बड़े प्रोजेक्ट से संबन्दित हैं जिन में Reliance Industries द्वारा घोशित 60,000 करोड ग्रीन एनर्जी कॉमप्लेक्स गुजरात में अडानी एंटरप्राइजस की दो PVC यूनिट्स जिसके कीमत 29,200 करोड रुपए है और वेदान्थ द्वारा कॉपर्ट समेल्टर में 10,000 करोड का निवेश शामिल है ट्यूर्पोर गोड्योंस